Hello friends, welcome to my channel Sanvi Ki Pathshala. Friends, BINOD BIHARI MAHTO KOYALANCHAL UNIVERSITY DHANBAD Jharkhand से 2024 की असिस्टेंट प्रोफेसर की जो वैकेंसी आई है उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन 1 मार्च से शुरू हो चुकी है। एंड उस फॉर्म में DD की मांग की गई है, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का जो पेमेंट करना है वो DD ड्राफ्ट Dimand Draft के माध्यम से करनी है। देन जब DD बन जाए, पेमेंट हो जाए, तो सारे डॉक्यूमेंट्स को Speed Post करना है। तो कैसे करना है इसके बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। सो लेट्स सी। फ्रेंड्स, बहुत सारे candidates ने यह फॉर्म फिलअप भी कर लिया होगा, DD बना भी लिया होगा और Speed Post कर भी लिया होगा, लेकिन जिन candidates ने यह DD के कारण अटके हुए हैं, नहीं किए हैं, तो चलिए देखते हैं कि यह DD आखिर कैसे बनते हैं। फ्रेंड्स, इस फॉर्म में मेंशन है interested candidates are required to apply through online. इस वेबसाइट पे आपको अप्लाई ऑनलाइन करना है। देन एप्लीकेशन फ़ी है जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए 1000, then ST, SC, PH group के लिए 500 पेमेंट है। एंड दिस पेमेंट को अप्लाई करना है DD के माध्यम से। DD in favour of registrar BINOD BIHARI MAHTO KOYALANCHAL UNIVERSITY payable at Dhanbad. तो इस, इसका यूज कहाँ पे करना है, कैसे DD बनाना है, उसके बारे में चलिए मैं आपको बताती हूँ फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, आपको DD बनाने के लिए सबसे पहले आपको बैंक जाना पड़ेगा, क्योंकि DD Dimand Draft बैंक से ही बनेगा, मिनी बैंक से नहीं बनेगा, बल्कि आपको ब्रांच जाना पड़ेगा। तो आप कोई भी बैंक जा सकते हैं, S B I, B O I, I C I, E T C, कोई भी बैंक जा सकते हैं। उसमें आपको एक फॉर्म मिलेगा, जैसे कि यह एस बी आई का फॉर्म, एस बी आई ब्रांच का फॉर्म है, तो ऐसा आपको फॉर्म मिलेगा जिसमें आपको यहाँ पे पाने वाले का नाम लिख में क्या भरना है। तो आपको यहाँ पे ये कॉलेज का जो नाम है, यहाँ पे जो मैंने आपको बताया BINOD BIHARI MAHTO KOYALANCHAL UNIVERSITY DHANBAD, वो भरना है। फिर रुपीज़, फ्रेंड्स एसबीआई में 1025 रुपीज़ लगे, लेकिन अदर बैंक में अलग-अलग लग सकते हैं। एंड यहाँ पे पेएबल एट ब्रांच, जैसे कि मैंने आपको फॉर्म में यहाँ पे दिखाया कि लिखा हुआ है। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पेएबल एट धनबाद। एंड किसके फेवर में करना है, तो रजिस्ट्रार BINOD BIHARI MAHTO KOYALANCHAL UNIVERSITY, तो ब्रांच में धनबाद देना है फ्रेंड्स।
सो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे रजिस्ट्रार BINOD BIHARI MAHTO KOYALANCHAL UNIVERSITY DHANBAD लिखना है, रुपीज और पेएबल एट धनबाद ब्रांच लिखना है। ये कोड नंबर ये सब कुछ नहीं भरना है फ्रेंड्स। यहाँ पे राशि कितनी है वो भरना है और यहाँ पे जो लिखा हुआ है आवेदक का हस्ताक्षर, सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट, तो आपका नाम लिखना है और यहाँ पे आवेदक का पता एवं नाम, तो ये आपको लिखना है फ्रेंड्स। देन ये जो पर्ची है इसको भी मीन्स ये जो फॉर्म का साइड एरिया है उसको भी भरना है और इस फॉर्म को, इस साइड एरिया को आपको बैंक वाले आपको दे देंगे पर्ची के रूप में। सो फ्रेंड्स, आपका जब आप इतना प्रोसीजर करेंगे तो आपका DD बन के तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, जब आपका DD बन के तैयार हो जाए, Dimand Draft जो बिल्कुल चेक के जैसा दिखता है, तो उसको क्या करना है आगे, उसका प्रिंट आउट नहीं करवाना है, उसको ओरिजिनल ही डालना है, लेकिन जो अदर जो डॉक्यूमेंट है उसको प्रिंट आउट करना है। जैसे कि print out of online submitted form along with DD and self attested copy of all the relevant documents as mentioned below to be submitted to the office to the unsigned through registered या फिर speed post only 10 March 2024 till 5 PM। Means friends, जब आपका DD बन जाए तो जो यहाँ पे लिखा हुआ है print out of applicant application forms, यानी कि ऑनलाइन जो अप्लीकेशन किए उसका प्रिंट आउट चाहिए जो 3 पेज के होंगे। Dimand Draft जो आपने बैंक से बनवाए वो ओरिजिनल चाहिए और educational certificate and marksheet from tenth to PG, tenth से लेकर पीजी तक आपके जितने भी, अ, मार्कशीट प्लस सर्टिफिकेट ज़रूरी है, केवल मार्कशीट नहीं सर्टिफिकेट भी, ये सारे जॉरेक्स करवा के आपको अटैच करना है। फिर NET, JET, JRF certificate if applicable. Friends, अगर आपके पास नेट, जेट, जेआरएफ का सर्टिफिकेट है तो आप अटैच कर सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। और फिर है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इफ़ एनी, अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस यानी कि कोई दूसरे कॉलेज में आप पढ़ाए हैं तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप अटैच कर सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। देन है कास्ट सर्टिफिकेट इफ़ एप्लीकेबल, अगर आप कैटेगरी से फॉर्म भरे हैं जैसे कि O B C one, O B C two, P W S T S C, तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट है तो आपको, आपके पास है तो आप अटैच कर सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। और जो यू आर से अनरिजर्व कैटेगरी से भरे हैं तो उसके लिए कोई आवश्यकता नहीं है।
Then residential certificate if applicable, मतलब आवासीय जहाँ आप रहते हैं वहाँ आवासीय अगर आपने बनाया है और आपके पास है तो आप अटैच कर सकते हैं इस फॉर्म में, मतलब जो Speed Post करवाएंगे। और फिर है E W S certificate if applicable, यानी कि जो candidates ई डब्ल्यू एस से अपना फॉर्म फिलअप करते हैं उनके पास या कास्ट सर्टिफिकेट है तो आप अटैच कर सकते हैं, अगर नहीं है तो नहीं कर सकते हैं। नाइन है अदर इफ़ एनी, यानी कि अगर आपके पास कोई अवार्ड का सर्टिफिकेट है या फिर अदर कोई सर्टिफिकेट है तो आप अटैच कर सकते हैं, अगर नहीं है तो नहीं कीजिए। जब ये सारे डॉक्यूमेंट को आप कलेक्ट कर लेते हैं तो आपको जाना है पोस्ट ऑफिस। जब आप पोस्ट ऑफिस चले जाएंगे तो आपको ए फोर साइज का ये इन्वॉल्व लिफाफा लेना पड़ेगा, जिसमें आप सारे डॉक्यूमेंट को पिन अप करके अटैच करेंगे और सीरियल वाइज से आपको डॉक्यूमेंट को अरेंज करना है, जैसे तैसे नहीं फ्रेंड्स। और फॉर्म के इन्वॉल्व के ऊपर और नीचे क्या लिखना है सो मैं आपको बता देती हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पे लिखना है टू और ये कॉलेज का नाम, क्या नाम है, रजिस्ट्रार भीम, भीम, एक सेकेंड, BINOD BIHARI MAHTO KOYALANCHAL UNIVERSITY लिखना है। Then नीचे में फ्रॉम और अपना नाम, आपका नाम क्या है वो भी लिखना है फ्रेंड्स। Then आपको Speed Post कर देना है। तो आपकी जो फॉर्म है वह, अ, ये धनबाद के पोस्ट ऑफिस में चली जाएगी, Speed Post हो जाएगी फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, इस तरह से आपको DD यानी कि Dimand Draft और Speed Post करवानी है। जो Speed Post का डेट है वो है टेन मार्च पाँच बजे शाम तक। इसके बाद आपको आपका जो Speed Post होगी वह एक्सेप्ट नहीं की जाएगी फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसी चैनल पे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी कि किस तरह से इस कॉलेज में जो एग्ज़ाम होगा वो इंटरव्यू के माध्यम से होगा, यानी कि आपका इंटरव्यू के आधार से ही आपका सिलेक्शन होगा। तो इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें? इंटरव्यू दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंटरव्यू में, एक पर्सनालिटी से क्वेश्चन बनते हैं और एक आपका सब्जेक्ट वाइज से क्वेश्चन बनते हैं। तो आपका इंटरव्यू में नॉलेज कितना है वो मायने नहीं रखता, बल्कि आप कितना कॉन्फिडेंस से, अ, खुद को जाहिर करते हैं, किस तरह से आप पढ़ाते हैं, पढ़ा सकते हैं उस कॉलेज में, वो आपके मायने रखता है। तो नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो से मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी कि किस टाइप से इंटरव्यू क्वेश्चन बनेंगे और बनने का चांस है। सो फ्रेंड्स, इस चैनल के माध्यम से बने रहे, आपको वह वीडियो बहुत जल्द मिलेगी। सो फ्रेंड्स, यह वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। So thank you, bye bye, take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।